हेलो एवरीवन, आज हम प्रॉन की एक न्यू रेसिपी बनाना सीखेंगे। उसके लिए मैंने 250 ग्राम की प्रॉन ली हूँ और हम लेंगे एक टमाटो का पेस्ट, अदरक लहसुन का पेस्ट और प्याज का पेस्ट और एक बड़ा कोकोनट का मिल्क। और हम लेंगे बनाने के लिए कुकिंग ऑयल और मसाले में लेंगे हल्दी का पाउडर, रेड चिल्ली का powder, cumin powder, meat masala, salt to taste, coriander leaves chopped और गरम मसाला। हम रॉ प्रॉन में डालेंगे नमक और हल्दी का पाउडर और उसको अच्छे से हम मिला लेंगे सभी प्रॉन में, जिससे ये हल्दी और नमक लग जाए अच्छे से। अब हमें लेना है एक कुकिंग पैन और इसको गर्म होने के लिए छोड़ देंगे एंड इसमें डालेंगे हम कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल को अच्छे से हीट होने तक उसको छोड़ देंगे। देखिए हमारा तेल अब गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे प्रॉन को। हम एक एक करके सभी प्रॉन को दे देंगे तेल में। प्रॉन को हम अच्छे से फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे। वन साइड प्रॉन हो चुका है, इसीलिए हम इसको दूसरे साइड में इसी तरह पलट देंगे। एक एक करके सभी प्रॉन को अच्छे से पलट देंगे और उसको फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छा लगे please like, share and subscribe to my channel. Hit the bell icon for the latest notification. देखिए प्रॉन को हम फिर से एक बार पलट देंगे अच्छे से फ्राई होने के लिए। देखिए हमारा प्रॉन हो चुका है, उसका कलर भी चेंज हो चुका है। अब हम इसको निकाल देंगे। देखिए तेल गरम हो चुका है। अब इसमें डालेंगे हम अनियन का पेस्ट और इसको हम गोल्डन ब्राउन फ्राई होने तक पकाएंगे और बीच-बीच में चलाते जाएंगे, नहीं तो ये नीचे से चिपक जाएगा।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लास्ट तक देखिए। अब इसमें हम डालेंगे थ्री टेबलस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट और इसको हम चला लेंगे। बीच बीच में जिंजर गार्लिक पेस्ट डालने के बाद हम चलाते जाएँगे, नहीं तो ये नीचे से चिपक जाएगा। हम यहाँ थोड़ा सा कुकिंग ऑयल का यूज़ इसीलिए किया क्योंकि हम इसमें कोकोनट मिल्क डाल रहे हैं। अब हमारा जाएगा एक टमाटर का पेस्ट और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पकाएँगे। इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी बनता है। हम इस मसाले को बीच बीच में चलाते जाएँगे, नहीं तो ये लग जाएगी। मसाला अब वेल कुक्ड है। अब इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार और इसको मिक्स कर लेंगे और चलाएँगे। देखिए मसाला हमारा बन रहा है। अब हम इसमें डालेंगे हल्दी का पाउडर हाफ़ टी स्पून और इसको मसाले में मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे half teaspoon red chilli powder और इसको भी चला लेंगे। अब डालेंगे हाफ़ टी स्पून क्यूमिन पाउडर और इसको भी हम मिला लेंगे मसाले में और चलाएँगे। अब हम इसमें डालेंगे मीट मसाला पाउडर। अब हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे मसाले को अच्छे से तैयार होने के लिए। देखिए मसाला का कलर कितना खूबसूरत आया है। इसको हम ड्राई होने तक पकाएँगे और बीच बीच में चलाते जाएँगे, नहीं तो ये नीचे से लग जाएगा। अब मसाला रेडी हो चुका है, बन गया है। अब हम इसमें डालेंगे कोकोनट मिल्क और इसको मिला लेंगे अच्छे से और एक बॉयल आने तक छोड़ देंगे उसको। देखिए बॉयल आ चुका है। अब हम इसमें डालेंगे फ्राइड किया हुआ प्रॉन को और इसको मिला लेंगे।
और इसको बॉयल आने तक छोड़ देंगे। देखिए बॉयल आ चुका है और हम इसको भी थोड़ा थोड़ा चला लेंगे, नहीं तो नीचे से लग जाएगा। नाउ हमारा जो उसका जो रस है वो थिक हो गया है। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और चॉप की हुई कोरिएंडर लीव्स को ऐड कर देंगे। हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में और कोरिएंडर लीव्स से इसको डेकोरेट कर देंगे। देखिए हमारा करी जो डेलिशियस prawn curry है बनके तैयार हो गया है। Thank you for watching my video.